ओम शांति। आज 21 अगस्त 2023 के साकार मधुर महावाक्य हैं। आज की मधुर मुरली में बाबा ने बहुत सुंदर पाठ हम सबको पक्का कराया। ये बेहद का ड्रामा है, ये हूबहू रिपीट होता रहता है। नथिंग न्यू का पाठ पक्का करना है। ये पुरानी दुनिया मिटने वाली है, धूल छाई के समान होने वाली है। इस दुनिया से दिल नहीं लगानी, बाप से दिल लगाओ, घर से दिल लगाओ, नई दुनिया से दिल लगाओ। बाबा आकर हम सबकी चाहना को पूर्ण करते हैं। इस समय सबकी चाहना है हमें सुख शांति मिले। बाबा की याद से, विकारों पर विजयी बनने से सुख शांति की प्राप्ति होती है। पहले ये जानना है अशांत किसने किया? अशांत किया इन पांच विकारों ने। फिर से पवित्रता सुख शांति का राज्य बाबा स्थापन कर रहे हैं। बाबा सत्य है, सत्य नारायण की कथा सुनाते हैं। बाबा ने कहा यही पूर्णमासी की कथा है जिसमें नर नारायण बनता है, नारी लक्ष्मी बनती है। ज्ञान सूर्य बाबा आते हैं, कहते ज्ञान सूर्य प्रगटा अज्ञान अंधेर विनाश। उसे कभी ग्रहण नहीं लगता, अर्थात उस पर कभी भी विकारों का प्रभाव नहीं होता है। माया पर जीत पाने के लिए आप बाबा से योग लगाते हो, आप सर्वशक्तिवान से शक्ति लेते हो, इसलिए आप हो शिव शक्तियां। सुनते हैं बाबा के मधुर बोल। बाबा ने कहा मीठे बच्चे, ये पुरानी दुनिया मिट्टी में मिल धूल छाई हो जाएगी। ये पुरानी दुनिया मिट्टी में मिल धूल छाई हो जाएगी। इसलिए इस धूल में मिलने वाली दुनिया से अपना बुद्धियोग निकाल दो। धूल में मिल जाने वाली दुनिया है, इससे अपना बुद्धियोग निकाल दो। क्वेश्चन है, मनुष्यों के कौन सी चाहना एक बाप ही पूरी कर सकते हैं? मनुष्य चाहते हैं शांति हो, लेकिन अशांत किसने किया ये नहीं जानते। तुम उन्हें बताते हो पांच विकारों ने तुम्हें अशांत किया। भारत में जब पवित्रता थी तो शांति थी। बाप से फिर से पवित्र प्रवृत्ति मार्ग स्थापन करते हो। बाप फिर से पवित्र प्रवृत्ति मार्ग स्थापन करते, जहां सुख शांति सब होगी। मुक्ति जीवन मुक्ति की राह बाबा के सिवाय कोई भी नहीं बता सकता। बाबा ही मुक्ति और जीवन मुक्ति की राह बताते हैं। गीता इस पाप की दुनिया से कहीं तो और ले चल। ओम शांति। ये किसका सत्संग है? मनुष्य सत्संगों में जब जाते हैं, कोई ना कोई साधु संत महात्मा आदि गद्दी पर बैठ शास्त्र आदि सुनाते, परंतु वह एम ऑब्जेक्ट कुछ भी नहीं रहती। सत्संग से क्या प्राप्ति है किसी को पता नहीं। ऐसे भी नहीं गुरु के सिर्फ फॉलोअर्स ही उनके पास जाते हैं, नहीं, जो चाहे जाकर बैठ जाते हैं, फॉलोअर्स हो या कोई भी हो, किसी भी धर्म वाला हो, समझते हैं फलाना महात्मा आया है, झट भागते हैं, उसको कहा जाता सत्संग। महात्मा आदि कोई ना कोई वेद शास्त्र की बातें समझाते हैं। वास्तव में सत्य परमात्मा एक है, बाकी है मनुष्यों का संग। सत्य परमात्मा ही नर से नारायण बनने की सत्य कथा सुनाते हैं। सत्य नारायण की कथा होती है पूर्णमासी के दिन। अब तुम जानते हो सच्ची सच्ची पूर्णमासी ये है जब रात से दिन होता है, तुम सोलह कला संपूर्ण बनते हो। सच्ची पूर्णमासी ये है जब रात से दिन होता है, तुम सोलह कला संपूर्ण बनते हो। वास्तव में ज्ञान सूर्य को कभी ग्रहण नहीं लग सकता। ग्रहण तो इन सूर्य चांद आदि को लगता जो पृथ्वी को रोशनी देते हैं। ज्ञान सूर्य है सबको रोशनी देने वाला, उसकी महिमा गाते हैं। ज्ञान सूर्य प्रगटा, अज्ञान अंधेर विनाश। यहाँ तुम सब बच्चे बैठे हो, बाहर वाले को अलाउ नहीं किया जाता, वो तो कुछ समझेंगे नहीं। बाबा कहते मैं तुम बच्चों के सम्मुख आता हूँ। बाबा बच्चों के सम्मुख आते हैं। पाप आत्माओं को पुण्य आत्मा बनाता हूँ, मंदिर में रहने लायक बनाता हूँ। वो है पावन दुनिया शिवालय। शिव ने स्वर्ग की रचना की, उसमें कौन रहते हैं? देवी देवताएं जिनके मंदिर में चित्र रखे रहते हैं। तुम जानते हो पाँच हजार वर्ष पहले देवी देवताएं भारत में रहते थे, स्वर्ग में राज्य करते थे। कब राज्य किया, कैसे राज्य पाया, ये दुनिया नहीं जानती। तुम बच्चे जानते हो वह नई दुनिया थी, ये पुरानी दुनिया है। भारतवासी कहते नई दुनिया नया भारत हो, वर्ल्ड आलमाइटी का राज्य हो। आत्मा को बुद्धि में आता यहाँ देवी देवताओं का राज्य था, परंतु ये बेचारों को पता नहीं ये आलमाइटी अथॉरिटी का राज्य कब किसने स्थापन किया। कोई समय तो जरूर था। जानते हो भारत सोने की चिड़िया था। तुम अब किसके संग में बैठे हो? कौन सा महात्मा आया हुआ है? श्री कृष्ण तो नहीं कहेंगे कि भगवान उवाच मैं तुम्हें राजयोग सिखाता हूँ। तुम बच्चों की बुद्धि का ताला अब खुल गया है। जानते हो इतनी सारी पुरानी दुनिया मिट्टी में मिल धूल छाई हो जाएगी। मनुष्य शांति चाहते हैं, परंतु शांति कौन स्थापन कर सकता है? पहले तो पूछा जाता कि तुम्हें अशांत किसने किया।
कुछ बता नहीं सकेंगे कि इन पांच विकारों ने अशांत किया। भारत में शांति थी तब पवित्रता थी। पवित्र प्रवृत्ति मार्ग में ही मनुष्य बहुत सुखी थे। अभी अपवित्र प्रवृत्ति मार्ग हो गया, सब पतित हो गए। निशानियां भी हैं। मंदिर में देवताओं की महिमा करते, हम नीच पापी हैं, मुझ निर्गुण हारे में कोई गुण नहीं। मनुष्य गाते हैं परंतु उसे जानते नहीं। बाप जब आते तब बच्चों पे मेहनत करते। बाप आते हैं बच्चों के पास, यहाँ कोई साधु संत आदि नहीं बैठा। ये तो देहधारी है, तुम्हारी नजर ऊपर में है कि हम शिव बाबा से सुनते हैं। ध्यान से समझेंगे, ब्रह्मा बाबा के द्वारा शिव बाबा मुरली सुना रहे हैं। बाबा याद दिला रहे हैं कि सामने तो भले देहधारी दिखाई दे रहा है, पर आपकी नजर निराकार शिव बाबा पे जाती है कि हम उनसे सुनते हैं। किसी देहधारी की तरफ दृष्टि नहीं है। श्री कृष्ण भी देहधारी बच्चा है, गर्भ से जन्म लेता है। हर एक आत्मा को अपनी देह है, शिव बाबा को अपनी देह है नहीं। नाम तो देह पे पड़ता है, आत्मा का नाम तो आत्मा ही है। कहते हैं महान आत्मा, पाप आत्मा, पाप परमात्मा तो कभी नहीं कहा जाता। फिर अपने को परमात्मा कैसे कह सकते? परम पिता परमात्मा एक है, वो है सुप्रीम बाप, परम धाम में रहते हैं। तुम कहते हो परमात्मा सुप्रीम सोल, वो निराकार है। उनको मिल, मिलाकर नाम पड़ गया परमात्मा। उनको सब याद करते हैं। नैनहीन को राह दिखाओ प्रभु, बुद्धि ऊपर चली जाती परम पिता की तरफ, जबकि सब राज बताने वाला वही परम पिता परमात्मा है। निर्वाण धाम को मुक्ति धाम कहा जाता। जो जो आत्माएं पहले आती वह जीवन मुक्ति में है, पीछे फिर जीवन मुक्ति से जीवन बंध में आती। बच्चे जानते पवित्रता सुख शांति है ही सतयुग में, जबकि एक राज्य होता उसको अद्वैत राज्य कहा जाता। फिर द्वैत राज्य डेविल का राज्य होता। पहले एक धर्म था, अभी अनेकानेक धर्म हैं। बच्चे सारे सृष्टि चक्र को अच्छी रीति नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार जानते हैं। इस सृष्टि चक्र को बच्चे नंबरवार जानते हैं और कहीं एम ऑब्जेक्ट नहीं है। हमारी एम ऑब्जेक्ट है श्री लक्ष्मी नारायण जैसा बनना। तुम बच्चे जानते हो इस झाड़ का बीज रूप परमात्मा ऊपर है। पहले पहले सतयुग की रचना होती है, फिर सतयुग से त्रेता बनता। सारी सृष्टि पुरानी तमो प्रधान बननी ही है। अब तुम पुरानी दुनिया में हो, नई नहीं कहेंगे। नई सृष्टि तो सतयुग में थी, कलयुग को पुरानी सृष्टि कहा जाता। पुरानी होने में टाइम लगता। पहले नई थी, अब पुरानी है। भारत में आजकल सब चाहते हैं नई दुनिया हो, नया भारत हो, वर्ल्ड आलमाइटी अथॉरिटी का राज्य हो, देवी देवताओं का राज्य आलमाइटी अथॉरिटी ने ही स्थापन किया। उस समय दूसरा कोई राज्य हो ना सके। हर एक मनुष्य आलमाइटी अथॉरिटी अर्थात ज्ञान का सागर हो ना सके। ज्ञान का सागर, सुख का सागर, प्यार का सागर, आनंद का सागर, ये महिमा एक परमात्मा की है। वर्षा भी तुमको उनसे मिलता है। बाबा खुद कहते, मैं कल्प कल्प आता हूँ, आकर इस भारत को स्वर्ग बनाता हूँ। आधा कल्प के बाद तुम ये राजभाग गवाते हो, माया से हार खा लेते हो। मन से हारने की बात नहीं, मन तो बिल्कुल घोड़ा बन जाता, माया मन को उड़ा देती। माया भी कहती, वह हमारी सेना से कोई वहां कैसे जा सकता है। माया भी अपना पूरा राज्य रखती है कि मेरी सेना से कोई वहां में कैसे जा सकता है। अच्छे अच्छे महारथियों को भी जीत लेती है। तुम्हारी माया के साथ युद्ध है, बाकी ये कोई स्थूल हथियारों की लड़ाई की बात नहीं, ये माया पर जीत पाने की लड़ाई है। बाकी वह लड़ाइयाँ तो चलती आई, पहले तलवारें थी, फिर बंदूकें निकली, अब तो बॉम्ब्स निकले हैं। अब तुम बच्चों की बुद्धि में है, हम सो देवी देवता थे। और सत्संगों में कोई ऐसा नहीं कहेंगे कि हम सो देवता थे, हमने चौरासी जन्म लिए, अभी हम पतित बन गए, फिर पावन बन रहे हैं। तुम भी नयनहीन थे। इन आंखों की बात नहीं, ये ज्ञान के दिव्य चक्षु की बात है। आत्मा अपने बाप को भूल गई है। इस समय चक्षु सबके बंद हो गए। बाबा आकर ज्ञान चक्षु देते हैं। सन्यासियों ने आत्मा सो परमात्मा कह दिया। बाबा आकर तीसरा नेत्र खोलते, वो फिर देवताओं को तीसरा नेत्र दिखाते। जैसे विष्णु को अलंकार दिखाए, वैसे देवताओं को तीसरा नेत्र दिया, परंतु उनका ज्ञान का तीसरा नेत्र तो खुलता नहीं। सतयुग में अगर ये ज्ञान होता कि हम ऐसे गिरते जाएंगे, फिर हम नरकवासी बन पड़ेंगे, तो राजभाग की खुशी ही चली जाती। ये नॉलेज अब भी रहती है। तुम मीठे मीठे सिक्के लदे लाडले बच्चे जानते हो, हम बाबा के पास पाँच हजार वर्ष के बाद आए हैं, फिर से अपना राजभाग लेने के लिए। हम बाबा के पास फिर से आए हैं राजभाग लेने के लिए। फिर पाँच हजार वर्ष के बाद हमें आना है। हम ऑलराउंडर एक्टर्स हैं। हम सो देवता बने थे, हम सो क्षत्रिय बने, फिर हम सो ब्राह्मण बने हैं। ये ज्ञान किसी को नहीं। गीता पाठशाला माना भगवान की पाठशाला। भगवान उवाच है। उन लोगों ने फिर श्री कृष्ण का नाम डाल दिया, फिर श्री कृष्ण पे कितने कलंक लगा दिए। कह देते उनको इतने बच्चे थे, इतनी रानियां चुराई गई। यहाँ तुम सब आप ही भाग कर आए हो, कोई ने भगाया नहीं। गवर्नमेंट के राज्य में अगर कोई किसको भगाए तो भी केस चल जाए, उनका वंडर हुआ, कितने बच्चे आए, भट्ठी बननी थी। शुरू में कितने परिवार के परिवार आए, भट्ठी बननी थी। बूढ़े, जवान, बच्चे सब वैरायटी भाग कर आ गए। कोई झाड़ के झाड़ भी आए, है ना, परिवार के परिवार भी आ गए। तो यहाँ की बात श्री कृष्ण के साथ लगाकर उल्टा सुल्टा लिख दिया। अखबारों में बड़ी धूमधाम हुई। अमेरिका के अखबार में भी पड़ गया कि कलकत्ते का जवाहरी ये कहता है, मुझे सोलह हज़ार एक सौ आठ रानियाँ चाहिए, अभी तो मुझे चार सौ मिली हैं। ये सब खेल है, नथिंग न्यू। कल्प के बाद फिर भी ऐसा ही होगा। ये नथिंग न्यू का पाठ याद रखना है। अंदर में कोई दुख नहीं, परेशानी नहीं, जो कल्प पहले हुआ था वो रिपीट हो रहा है, नथिंग न्यू। ऐसे ही तुम्हारी भट्टी बनेगी। तुम देख रहे हो कैसे स्थापना होती है। तुम मनुष्य से देवता बन रहे हो। जीवन मुक्ति दाता को अपना बनाने से सेकंड में तुम वर्षा पाने के हकदार बनते हो। जनक को सेकंड में साक्षात्कार हुआ। कहते हैं हमें जनक मिसल ज्ञान दो। जनक ने तो त्रेता में राजाई पाई। बाबा ने पहले पहले समझाया, अब तुम बच्चों की बुद्धि में है, हमारे सामने कौन बैठा है। शिव के मंदिर में जाएंगे, आगे दिखाते हैं बैल रख दिया, बैल पर तो मनुष्य बैठेगा, निराकार शिव कैसे बैठेंगे? तो फिर शंकर को बिठा दिया। कुछ भी समझते नहीं। गीत में भी सुना, नैनहीन को राह दिखाओ, सब बुद्धिहीन अंधे हैं, प्रजा का प्रजा पर राज्य है। आगे राज्य राजा चलाते थे, कोई कड़ा विकर्म करते थे तो राजा फैसला लेते थे। अभी तो प्रजा का प्रजा पर राज्य है, एक दो के ऊपर राज्य कर रहे हैं। वंडर है ना, ये बेहद का नाटक है, ये तुम जानते हो और कोई कह ना सके। जो मिसल ये ड्रामा चलता रहता, टिक टिक होती रहती है, दुनिया का चक्कर फिरता रहता। ये वर्ल्ड की हिस्ट्री ज्योग्राफी कोई भी नहीं जानते। कहते हैं ईश्वर के हुक्म से पत्ता पत्ता हिलता है, परंतु ये तो ड्रामा है। मक्खी यहाँ से पास हुई, कल्प के बाद फिर रिपीट होगा। इस ड्रामा को समझना है, मनुष्य ही समझेंगे। बाबा कितना अच्छी रीति समझाते। बाबा वर्ल्ड आलमाइटी अथॉरिटी है। कहते मैं भी ड्रामा के बंधन में बंधा हूँ। बाबा सर्वशक्तिवान है, फिर भी ड्रामा के बंधन में बंधे हैं। मैं खुद आकर पतितों को पावन बनाता हूँ। अभी तुम बाबा से शक्ति लेते हो माया पर जीत पाने के लिए। माया दुश्मन ने बिल्कुल कंगाल बना दिया। नो हेल्थ नो वेल्थ। अब तुम समझते हो हम विश्व के मालिक बनते हैं, वहाँ हेल्थ वेल्थ हैप्पीनेस सब होगा। परमात्मा को कहते हैं आकर राह बताओ, रहम करो, मुक्ति जीवन मुक्ति दो। आत्मा ही पुकारती है, ओ बाबा आकर हमें दुखों से छुड़ाए, स्वर्ग में सुखी बनाओ। गाया भी जाता, दुख हरता सुख करता।
बाप ने सुख दिया, फिर उनको स्वर्ग में याद करने की दरकार नहीं रहती। सब बच्चों को सुखी बना देते। आगे साठ वर्ष की आयु में बच्चों को राजभाग दे खुद वानप्रस्थ में चले जाते थे। तो बेहद का बाप भी कहते, मैं जानता हूँ तुम्हें माया ने बहुत दुखी किया, अब मैं तुम्हें ले जाने के लिए आया हूँ। निर्वाण धाम व वानप्रस्थ एक ही बात है। वानप्रस्थ अर्थात वाणी से परे स्थान, स्वीट साइलेंस होम। फिर जाएंगे अपने स्वीट राजधानी में। अभी तो दुख धाम है। तुम कहते हम स्वदर्शन चक्रधारी बनते, फिर औरों को भी बनाते। संपूर्ण तो अंत में बनेंगे। कहते हैं स्वदर्शन चक्रधारी विष्णु व श्री कृष्ण है। ये कैसे हो सकता? ये बातें तुम ही समझ सकते हो। स्वदर्शन चक्रधारियों का नशा होना चाहिए। जो स्वदर्शन चक्रधारी हैं उन्हें नशा होना चाहिए। बाबा समझाते, मैं तुम्हें स्वदर्शन चक्रधारी बनाता हूँ। हम संपूर्ण अंत में बनेंगे, इसलिए अलंकार देवताओं को दे दिए। ये जो अलंकार है शंख चक्र आदि, ये देवी देवताओं को दे दिए, क्योंकि तुम अभी संपूर्ण नहीं बने हो, तुम्हें अलंकार शोभेंगे नहीं। देवताएं हैं संपूर्ण, इसलिए उनको दे दिए। अच्छा, मीठे मीठे सिक्के लदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को याद प्यार नमस्ते गुड मॉर्निंग। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। धारणा के लिए सार, बेहद ड्रामा के राज को बुद्धि में रख नथिंग न्यू का पाठ पक्का करना है। बेहद ड्रामा के राज को बुद्धि में रख नथिंग न्यू का पाठ पक्का करना है। वाणी से परे रह वानप्रस्थ अवस्था में जाना है। माया दुश्मन पर जीत पाने के लिए सर्वशक्तिवान बाप से शक्ति लेनी है। माया दुश्मन पर जीत पाने के लिए सर्वशक्तिवान बाप से शक्ति लेनी है। ज्ञान नयनहीन आत्माओं को ज्ञान नेत्र देना है। बहुत ही स्पेशल वरदान, मन को अमन व दमन करने की बजाय सुमन बनाने वाले दुरादेशी भव। मन को अमन दमन बनाने करने की बजाय सुमन बनाने वाले दुरादेशी भव। भक्ति में भक्त लोग कितनी मेहनत करते हैं, प्राणायाम चढ़ाते हैं, मन को अमन करते हैं। आप सबने मन को सिर्फ एक बाप की तरफ लगा दिया, बिजी कर दिया, बस मन को दमन नहीं किया, सुमन बना दिया। अभी आपका मन श्रेष्ठ संकल्प करता है, इसीलिए सुमन है। मन का भटकना बंद हो गया, ठिकाना मिल गया। आदि मध्य अंत तीनों कालों को जान गए तो दुरादेशी विशाल बुद्धि बन गए, इसलिए मेहनत से छूट गए। भक्ति में भक्त लोग कितनी मेहनत करते हैं, प्राणायाम चढ़ाते हैं, मन को अमन करते हैं। आप सबके मन को सिर्फ एक बाप की तरफ आप सबने लगाया, बिजी कर दिया, बस मन को दमन नहीं किया, सुमन बना दिया। अभी आपका मन श्रेष्ठ संकल्प करता है, इसलिए सुमन है। मन का भटकना बंद हो गया, ठिकाना मिल गया। आदि मध्य अंत तीनों कालों को जान गए तो दुरादेशी विशाल बुद्धि बन गए, इसलिए मेहनत से छूट गए। इस लोगों ने जो सदा खुशी के खुराक खाते हैं वो सदा तंदुरुस्त खुशनुमा रहते हैं। जो सदा खुशी की खुराक खाते हैं वो सदा तंदुरुस्त खुशनुमा रहते हैं। आज हम याद रखेंगे, मैं दुरादेशी आत्मा हूँ। अपने मन को ना तो दमन करना है, ना अमन करना है, सुमन बनाना है। अर्थात श्रेष्ठ संकल्प से मन को शक्तिशाली बनाना है। परमात्मा शक्तियां पल पल मेरे साथ हैं। इन शक्तियों में इतनी ताकत है जिससे मन का व्यर्थ समाप्त हो जाता है, मन सुमन हो जाता है। महाज्योति शिव बाबा पर एकाग्र हो जाएं, उनकी शक्तियों को निरंतर अपने में आता अनुभव करें, दृढ़ संकल्प करें। आज पूरा दिन मन के मालिक बनकर कार्य कराना है, हर कार्य खुशी से करना है, तंदुरुस्त रहना है। ये खुशी की खुराक खानी भी है, खिलानी भी है। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया।
और अब सुनते हैं आज का अव्यक्त ज्ञान मोती।